Hello students, welcome back to my channel, it's Arish and IOS Institute आज आप लोग जानते हैं कि मैं इस वीडियो में क्या बात करूँगी आज हम इस वीडियो में एक्जाम से रिलेटिड बात करेंगे और सबसे important news यह आई है कि CBSC के बच्चों को प्रमोट किया जा रहा है तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस करोना काल में एक्जाम होना नामुम्किन है एक तरह से बहुत मुश्किल है एक्जाम होना क्योंकि एक जगा पे सेंटर जब पड़ेगा या मास्क लगा कर आई है या सैनिटाइजर यूज़ करिए तो वहाँ पे काफी सारे बच्चे ऐसी होंगे जो अपना क्यार शायद ना कर पाएं तो उसकी वज़ाँ से कोरोना फैलने के काफी साधा चांसेज हो सकते हैं इसलिए जो है एक्जाम जो है कैंसल किया जा रहे हैं और सी बेसी के बच्चों को प्रमोट किया जा रहा है अब आती है एनाई यूएस की बात अभी तक इन लोग ने क्यों कि उप्रushman करitters Riпа कर दोना चाहिए मेरे से बच्च के बच्चों को प्रमोट किया जा रहा है इंकए एंक्जामर कर दिये गये है उनको प्रमोट किया जा रहा थो नाई ओथवालों के साथ भी से मसीचे वालों डिसिज़न अप्लाई होना चाहिए तएकश और सबसे बड़ी बात तो यही है कि अगर CBSC के बच्चे हैं तो अगर उनको कुरोना फैलने के चांस है या भीड इखटा हो कि सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जी ओरने के चांस है अगर उनको प्रमोट किया जा रहा है एक्जाम रद कर दिया गया है तो NIOS वालों को भी रद खटा होंगे सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जी ओड़ेंगी ही ओड़ेंगी को इस्पेशली किसी का ध्यान नहीं रखा जाएगा वहां पर इनसे दूर रही है आप इनसे टेश मतों यह कितने हैंगे वहां पर की मास्क लगा कर नहीं आएंगे कि इनको पता ही नहीं होगा कोरोना क्या चीजी है काफी यह जा लोग कुछ पता ही नहीं होता कि हो क्या रहा है तो उनकी वज़के से भी कोरोना फैलने का डर हो सकता है तो ने इस्टे बच्चे हैं उनके बीच में पीछ पनी टूरोना फैले evidenus की यह कि पता नहीं क्या क्या करो अब तो और जादा होगा कि फीवर चेक करवाओ और ये करवाओ, हैंड सानिटाइस करवाओ, तो उन सब चीजों में करोना फैलने का काफी जादा चांस नहीं बढ़ जाएगा, और कितने सारे स्कूल में तो कॉरिंटीन सेंटर बना दिया गया है, त तो कितने पेरेंट्स तो ऐसे भी होगे उनमें कि अपने बच्चों को भेजेंगे नहीं, और उनकी तो मजबूरी हो क्परोणा की वज़े से जो नहीं पाएंगे करोणा की वज़े से जिनका दूर घर होगा, इतने दूर सेंटर अगर पड़ेगा तो इतना काल में इतनी कि अपनी जान दाओ पे लगा दें हम लोग तो कुल मिला के बात यहीं आती है जैसे CBSC वालों को का एक्जाम रद किया गया वैसे NIS वालन का भी एक्जाम रद करना चाहिए और उनको प्रमूट करना चाहिए और बाकी थैंक्स वाचिंग और यह वीडियो जादा से जादा शेयर करिए और बच्चों को एना इस वाले बच्चों को ताकि उनको भी सारी इंफर्मिशन मिलती रहे और आगी भी अपडेट्स लेते रहने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करिएगा